नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में। दोस्तों, कल्पना कीजिए अगर भारत और पाकिस्तान कभी अलग ना होते, क्या होता अगर आज हम एक ही देश होते, एक ऐसा देश जिसमें 1.6 बिलियन से ज़्यादा लोग होते, जहां धर्म, संस्कृति और भाषाओं की एक अनोखी विविधता होती। आज हम इसी काल्पनिक दुनिया में आपको लेके चलते हैं और सोचते हैं अगर भारत और पाकिस्तान एक होते तो दुनिया कैसी होती। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो में और हम जानेंगे कि अगर भारत पाकिस्तान एक देश होता तो क्या होता, जिसको हम लोग एक एक पॉइंट के माध्यम से समझेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि राजनीतिक परिदृश्य से हमारा देश कैसा होता अगर दोनों देश एक होते। अगर भारत और पाकिस्तान एक होते तो हमारा राजनीतिक परिदृश्य कैसा होता। शायद दुनिया की सबसे बड़ी लोकतांत्रिक व्यवस्था और भी मजबूत होती। हमारे पास एक ऐसा संविधान होता जो सबके अधिकारों की रक्षा करता। लेकिन सवाल यह भी है कि क्या एक ही सरकार इतने बड़े और विविधतापूर्ण देश को सही तरीके से चला पाती? क्या राजनीतिक अस्थिरता होती? क्या अलग-अलग विचारधाराओं के बीच संघर्ष बढ़ता? तो ये थी आप राजनीतिक परिदृश्य से देख सकते हैं। चलिए अब हम लोग देखेंगे आर्थिक शक्ति के माध्यम से हमारा जो भारत है और दोनों देश अगर बंटवारा नहीं होता तो क्या होता। दोस्तों, एकजुट भारत और पाकिस्तान दुनिया की सबसे बड़ी आर्थिक शक्तियों में से एक होता अगर हमारा देश एक होता। हमारी संयुक्त जीडीपी हमें अमेरिका और चीन के बराबर खड़ा कर देती। अगर दोनों देशों के संसाधन और मानव शक्ति एक साथ होते तो हमारे पास टेक्नोलॉजी, कृषि और मैन्युफैक्चरिंग में जबरदस्त विकास होता। भारत के आईटी सेक्टर और पाकिस्तान के टेक्सटाइल उद्योग मिलकर एक नई आर्थिक क्रांति ला सकती थी जब अगर हम दोनों देश एक होते। अब हम लोग जानेंगे सांस्कृतिक विविधता के आधार पर अगर हमारा देश एक होता तो कैसा होता। हमारा देश संस्कृति और धर्मों की एक अनोखी धरोहर होता। ईद, दिवाली, होली और बकरीद जैसे त्योहारों का एक साथ मनाया जाना एकता का प्रतीक होता। लेकिन क्या इतने सारे धर्मों और संस्कृतियों के बीच सामंजस्य बना पाता?
क्या धार्मिक और सांस्कृतिक संघर्ष हमारे विकास में बाधा बनते या फिर हमारी विविधता हमें और भी अधिक मजबूत करती या बनाती? अब हम लोग देखेंगे सुरक्षा और सैन्य ताकत के आधार पे हमारा देश कैसा होता जब भारत और पाकिस्तान एक होता। एकजुट भारत और पाकिस्तान के पास दुनिया की सबसे बड़ी और शक्तिशाली सेना होती। हमारी सुरक्षा किसी भी बाहरी खतरे से अडिग होती। लेकिन आर्थिक सुरक्षा, माफ कीजिएगा, आंतरिक सुरक्षा का क्या? क्या हम आतंकवाद और कट्टरपंथ से निपटने में सफल होते? क्या हमारी एकता हमें अंदरूनी खतरों में से बचा पाता? क्योंकि जो अभी वर्तमान समय में देख पाते हैं कि आतंकवाद, कट्टरपंथ हमारे देश में हावी होता जा रहा है। चलिए अब हम लोग देखेंगे अगर हमारा देश एक होता तो अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य से कैसा होता। दुनिया के एक मंच पर एकजुट भारत और पाकिस्तान की आवाज और भी बुलंद होती। हमारे पास संयुक्त राष्ट्र में बड़ी ताकत होती और हमारा प्रभाव एशिया से लेकर अफ्रीका तक फैला होता। लेकिन यहाँ पर भी सवाल उत्पन्न होते हैं, क्या हमारी विदेश नीति एकजुट हो पाती? क्या फिर अलग-अलग विचारधाराएं हमें कमजोर बनाती? तो चलिए यहाँ पे जितने भी हम लोग पॉइंट्स देखे हैं उसका निष्कर्ष के तौर पे देखते हैं कि कैसा होता। दोस्तों, यह सिर्फ एक काल्पनिक सोच है जो मैंने आप सबों को बताया, लेकिन इससे हमें यह समझने में मदद मिलती है कि आज हम जहां हैं वहां क्यों हैं। अगर भारत और पाकिस्तान एक होते तो दुनिया की तस्वीर कुछ और ही होती। लेकिन असल सवाल यह है कि क्या हम अपने मतभेदों को भुलाकर एक नए भविष्य की ओर बढ़ सकते हैं? क्या हम एक दूसरे के साथ मिलकर शांति और समृद्धि का रास्ता चुन सकते हैं? तो ये सवाल हम सबों के सामने आता है। माना कि अभी हम लोग अलग-अलग देश हो चुके हैं, लेकिन अगर हम लोग मिल के अगर रहें तो आज भी हम एक बड़ी शक्ति बन सकते हैं। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, अगर भारत और पाकिस्तान एक होते तो दुनिया कैसी होती? कमेंट में अपनी राय ज़रूर बताइए। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लोग लाइक कीजिएगा, वीडियो को सब चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिए ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए। तो आप सबों के सामने ये बहुत ही बड़ा टॉपिक है, अगर भारत और पाकिस्तान एक होता तो हमारा भविष्य, हमारा फ्यूचर कैसा होता।
तो ये था आज का वीडियो। तो वीडियो के माध्यम से मैंने बहुत सारी बातें हैं जो पॉइंट्स के माध्यम से संक्षेप में समझाने का प्रयास किया। तो ये था आज का वीडियो। आप लोग कमेंट बॉक्स में भी बताइए कि अगर भारत और पाकिस्तान एक होता तो क्या होता। तो चलिए इसी के साथ मैं आज के इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं। अगर वीडियो के माध्यम से आप सबों को कुछ भी बुरा लगा हो तो मैं क्षमा चाहूँगा, क्योंकि मैंने जो भी आप सबों को बताया है ये एक काल्पनिक सोच के माध्यम से आपके सामने रखा है कि अगर ऐसा होता तो कैसा होता। तो इसलिए अगर कुछ भी पॉइंट के माध्यम से आपको बुरा लगा है तो मैं आपसे क्षमा चाहूँगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना ध्यान दीजिए, सुरक्षित रहिए और खुश रहिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।